Studyclass 247 में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको Applied Mechanics में Centre of Gravity का न्यूमेरिकल सॉल्व करवाऊंगा। ये न्यूमेरिकल आपके सामने दिया हुआ है। Find the centroid of an unequal angle section 100 mm into 80 mm into 20 mm। यहाँ पर हमको सेंट्रोइड निकालना है इस अनइक्वल एंगल सेक्शन का, इसका साइज दिया हुआ है। सेंट्रोइड का मतलब होता है Centre of Gravity भी होता है, ठीक है। और इसको शॉर्ट में हम सीजी भी बोलते हैं, Centre of Gravity को, और या सेंट्रोइड बोलते हैं इसको, ठीक है। इस, इस न्यूमेरिकल को मैंने हिंदी में भी लिखा हुआ है। एक असमान कोण परिच्छेद, कोण को एंगल बोलते हैं, ठीक है। कोण परिच्छेद कार्ड का केंद्रक ज्ञात कीजिए जिसकी परिमाप 100 मिलीमीटर गुणा 80 मिलीमीटर गुणा 20 मिलीमीटर है। तो ये न्यूमेरिकल हो गया, ठीक है। इस सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका सॉल्यूशन मैंने कर किया हुआ, मैं बताऊंगा किस तरीके से सॉल्व करना है इसको। सबसे पहले हमको इसका डायग्राम बनाना है, डायग्राम को ड्रॉ करना है। किस तरीके से ड्रॉ होगा मैं आपको बता देता हूँ। देखो एंगल सेक्शन बोला है उसने, तो एंगल सेक्शन में दो लेग होती हैं, लेग मतलब पैर होती हैं, ठीक है। एंगल सेक्शन कोण खंड के, एंगल सेक्शन को कोण खंड भी बोलते हैं हम। तो देखो एक लेग जे हो गई एंगल की और दूसरी लेग जे हो गई। तो उसने क्या बोला, अनइक्वल एंगल सेक्शन बोला है, असमान कोण बोला है। तो असमान का मतलब क्या होगा, दोनों बराबर बराबर नहीं होंगे। ये हंड्रेड एम एम हो जाएगा इसलिए, और ये क्या होगा एट्टी एम एम, क्योंकि ये दिया हुआ है, तो ये बड़ा वाला ये हो जाएगा, छोटा वाला ये हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने हंड्रेड एम एम इसकी डेप्थ रख दी मैंने इस वाले एंगल सेक्शन की लेग की, और इस वाले एंगल सेक्शन की, एंगल सेक्शन की ये वाली लेग क्या हो जाएगी, दूसरी वाली लेग एट्टी एम एम हो जाएगी। और इसकी जो चौड़ाई होगी वो बीस एम एम हो जाएगी, और इसकी भी चौड़ाई क्या होगी, बीस एम एम होगी, समान सेम इसकी चौड़ाइयाँ रहेंगी, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, आ, ये सेक्शन को देखो मैंने दो भागों में डिवाइड कर दिया है। एक तो ये वाला पार्ट हो गया पूरा, ये यहाँ से यहाँ तक, ये पूरा यहाँ तक ये सेक्शन हो गया एक, तो मैंने एक नाम दे दिया इसको। और इस वाले सेक्शन को यहाँ से यहाँ से यहाँ तक ये वाला एक सेक्शन हो गया यहाँ से, ठीक है, दिख रहा है आपको, ये दूसरा वाला नाम मैंने दे दिया। इसको आप नाम A B C D E F करके भी दे सकते हो, जैसे भी आपको देना है, या इस नंबरिंग करके भी दे सकते हो, क्योंकि पिछले न्यूमेरिकल में मैंने A B C D E F G ऐसे करके मैंने किया हुआ था, ठीक है। अब आपको इसके बाद आपको क्या लिखना है, एज द सेक्शन, ये मैंने लिखा है, इस तरीके से आपको लिखना पड़ेगा। As the section is not symmetrical about any axis. वो क्या कह रहा है कि सेक्शन जो है वो सिमेट्रिकल। इसके बाद हम क्या देखेंगे, सेक्शन को देखेंगे कि सेक्शन हमारा कैसा है, सिमेट्रिकल है, किस एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है। तो हमने देखा इस सेक्शन को एक्स एक्सिस पे हमने देखा तो सिमेट्रिकल नहीं हो रहा, और वाई वाई एक्सिस पे देखा तब भी सिमेट्रिकल नहीं हो रहा, तो दोनों एक्सिस के अबाउट ये सिमेट्रिकल नहीं हो रहा है।
सिमेट्रिकल मतलब समान नहीं हो रहा है, क्योंकि अगर इसको एक्स एक्सिस पे हम काटेंगे ऐसे करके तो ये नीचे का हिस्सा अलग रहेगा, ऊपर का अलग रहेगा, सेम सेम हिस्से नहीं होंगे इसके, ठीक है। जैसे ही हम इसको बाय बाय एक्सिस पर काटेंगे तो बाय बाय एक्सिस पे भी इसके सेम सेम हिस्से नहीं होंगे, समान हिस्से नहीं होंगे, इसके पार्ट नहीं होंगे, ठीक है। तो इसलिए ये सेक्शन कैसा हो जाएगा, अनसिमेट्रिकल सेक्शन हो जाएगा। ध्यान रखना ये वाला सेक्शन कैसा हो जाएगा, अनसिमेट्रिकल सेक्शन हो जाएगा। अनसिमेट्रिकल का मतलब हो जाएगा असमान सेक्शन है ये, क्योंकि ये किसी भी एक्सिस पे, एक्स एक्सिस पर और वाई वाई एक्सिस पे ये सिमेट्रिकल नहीं है, समान नहीं कटेगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ लिख दिया है as the section is not symmetrical about any axis, यानी कि ये सेक्शन हमारा किसी भी एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल नहीं है, किसी भी अक्ष के सापेक्ष हमारा ये सेक्शन कैसा है, समान नहीं है, ठीक है। उसके आगे आपको लिखना है therefore we have to find out the value of x bar and y bar for the angle section. जब आपका सेक्शन किसी भी एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल नहीं हो, यानी कि अनसिमेट्रिकल सेक्शन वो हो, तब हम क्या करते हैं, एक्स बार भी निकालते हैं और वाई बार भी हम निकालते हैं, दोनों वैल्यू निकालते हैं, एक्स बार की भी और वाई बार की, क्योंकि अब ये कंबाइंड सेक्शन है, दो सेक्शन मिले हुए हैं ना, इसलिए इस सेक्शन को कंबाइंड बोलते हैं। तो इसलिए हमको यहाँ एक्स बार भी निकालना है, वाई बार निकालना है। क्यों निकालना है, क्योंकि ये सेक्शन हमारा किसी भी एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल नहीं है, अनसिमेट्रिकल सेक्शन है, इसलिए। अब इसके बाद हमको क्या करना है, split up the section into two rectangles, यानी कि जो सेक्शन हमारा दिया है एंगल सेक्शन, उसको हमको क्या करना है, आ, सेव अलग करना है। स्प्लिट का मतलब होता है अलग करना है। कैसे, दो रेक्टेंगल में, दो रेक्टेंगल यानी कि दो आयत में, पहला हो गया फर्स्ट और दूसरा रेक्टेंगल हो गया सेकंड। तो मैंने कर दिया है, कर दिया है, दूसरा रेक्टेंगल यहाँ से यहाँ हो जाएगा और पहला रेक्टेंगल ये हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का ये किया है मैंने डिवाइड इसको, यहाँ तक का पूरा क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, और यहाँ से यहाँ तक का पूरा क्या हो जाएगा, दूसरा वाला हो जाएगा रेक्टेंगल। उसके बाद आपको लिखना है, जैसे मैंने लिखा है, let left face of the vertical section and bottom face of the horizontal section be axis of reference. यहाँ पर हमको देखो, मैं बता चुका हूँ, इस इन जैसे न्यूमेरिकल को, इस, इस प्रकार के न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए हमको एक्सिस की, रेफरेंस एक्सिस की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जब हमको एक्स बार भी निकालना है यहाँ पर वाई बार भी निकालना है, तो इस कंडीशन में हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ दो एक्सिस ऑफ रेफरेंस लेने पड़ेंगे हमको, ठीक है। तो एक एक्सिस हो जाएगा लेफ्ट फेस हो जाएगा रेफरेंस, एक एक्सिस ऑफ रेफरेंस क्या हो जाएगा, लेफ्ट फेस हो जाएगा, और दूसरा एक्सिस ऑफ रेफरेंस हो जाएगा हमारा बॉटम फेस हो जाएगा, दिया है बॉटम फेस में लिखा हुआ है, ठीक है। तो दो यहाँ पर एक्सिस ऑफ रेफरेंस हमको लेने पड़ेंगे। क्यों लेने पड़ेंगे, क्योंकि ये अनसिमेट्रिकल सेक्शन है, असमान खंड है, ये असमान सेक्शन है, ठीक है, इसलिए तो एक हो गया लेफ्ट फेस और दूसरा हो जाएगा बॉटम फेस, दो रेफरेंस यहाँ ले लेंगे, लेने पड़ेंगे, ठीक है।
अब इसके बाद हमको क्या लिखना है, रेक्टेंगल फर्स्ट लेना है हमको। यहाँ पर जो रेक्टेंगल फर्स्ट वाला है वो आपको यहाँ लेना है। देखो रेक्टेंगल फर्स्ट वाला कौन सा है, ये मैंने इसका डायग्राम बना दिया है यहाँ पर। ये वाला रेक्टेंगल फर्स्ट है, यानी कि यहाँ से और यहाँ तक का ये पूरा क्या है, रेक्टेंगल फर्स्ट है। तो इसका रेडी एरिया निकालना है हमको सबसे पहले। तो A one equal to B into D area होता है रेक्टेंगल का, ठीक है। तो बी कितना है हमारे पास, ये दिया है, इस वाले सेक्शन की बात चल रही है अभी, तो कितना है ट्वेंटी एम एम, तो मैंने बी की जगह ट्वेंटी लिख दिया है यहाँ पर, ठीक है। बी की जगह ट्वेंटी हो गया। और डी, डी क्या है, इसकी डेप्थ है, यानी इस वाले सेक्शन की बात चल रही है अभी पहले वाले की, तो यहाँ से यहाँ तक की जो डेप्थ है हंड्रेड एम एम है, तो बी डी की जगह मैंने हंड्रेड लिख दिया है, ठीक है। अब इसको जब सॉल्व करेंगे हम तो A one equal two thousand M M square आ जाएगा, यानी कि ए वन की जो वैल्यू है वो दो हज़ार मिलीमीटर स्क्वायर आ जाएगी। उसके बाद हमको एक्स वन निकालना है। एक्स वन क्या है, इस वाले पहले वाले सेक्शन की क्या है, लेफ्ट फेस से, ये लेफ्ट फेस मैंने ड्रॉ किया है यहाँ पर, ये ये लाइन गई है लेफ्ट फेस वाली डायरेक्ट लाइन जो गई है इस वाले सेक्शन की, वो लेफ्ट फेस हमने रेफरेंस सेक्शन लिया गया, ठीक है, रेफरेंस एक्सिस लिया है। तो एक्स वन यहाँ से निकालना है हमको, इस एक्सिस से निकालना है और सी जी तक का, और इस वाले सेक्शन की सी जी कहाँ होगी, बिल्कुल बीच में होगी। तो एक्स वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, बी अपॉन टू हो जाएगा रेक्टेंगल के इस वाले सेक्शन का, ठीक है। तो बी क्या है, ट्वेंटी है, तो इसलिए X one equal to twenty upon two हो जाएगा। तो एक्स वन की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी, टेन एम एम आ जाएगी। उसके बाद हमको बाय वन निकालना है, इसी वाले सेक्शन का हमको क्या निकालना है, बाय वन निकालना है। तो बाय वन कैसे निकालेंगे, बाय वन क्या हो जाएगा, अब इसका बॉटम जो है, मैंने हम यहाँ पर बॉटम फेस जो था ना, इसका बॉटम फेस वो हमने रेफरेंस लिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ रेफरेंस से सीजी तक की डिस्टेंस देखना है इसी वाले सेक्शन की, तो कितनी हो जाएगी, बाय वन हो जाएगी। तो बाय वन यहाँ से मैंने लिया है यहाँ तक की बाय वन, सीजी बीच में होता है, ठीक है। सीजी का मतलब Centre of Gravity, इसे सीजी से या कैपिटल जी से भी नोट करते हैं, ठीक है। तो बाय वन क्या हो जाएगा, डी अपॉन टू हो जाएगा, यानी कि इसका हाफ हो जाएगा इस सेक्शन का। तो डी, डी कितना है यहाँ पर, हंड्रेड है, तो डी की जगह मैंने हंड्रेड लिख दिया यहाँ पर, देखो हंड्रेड हो गया और अपन में टू, तो क्या आ जाएगा, बाय वन की जो वैल्यू आई फिफ्टी मिलीमीटर आ जाएगी। इस तरीके से हमको बाय वन निकालना है, ठीक है। अब इसके बाद क्या है, देखो यहाँ एक्स वन और वाई वन निकालने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि सेक्शन अनसिमेट्रिकल सेक्शन था, किसी भी एक्सिस के अबाउट ये सेक्शन सिमेट्रिकल नहीं था, इसलिए यहाँ एक्स वन वाई वन भी दो निकले हैं। अब क्या लिखन निकालना है हमको, दूसरा वाला रेक्टेंगल लेना है, मैंने लिख दिया सेकंड पर रेक्टेंगल सेकंड वाला, ठीक है। अब मैंने यहाँ सबसे पहले इसका एरिया निकालेंगे हम, तो A two equal to B into D हो जाएगा, क्योंकि ए टू इसलिए नाम दिया है कि दूसरे वाला सेक्शन है इसलिए। तो दूसरे वाला सेक्शन देखो कहाँ है, ये है दूसरा वाला, यहाँ से ये लाइन खींची हुई है ना, यहाँ से यहाँ तक, ये पूरा क्या है दूसरा वाला सेक्शन है, दूसरा नाम दिया मैंने इसको सेकंड, ठीक है।
तो इसका एरिया निकालना है, तो A two equal to B into D हो जाएगा। इसका बी कितना है, एट्टी एम एम है, सॉरी सॉरी इसका बी एट्टी एम एम नहीं है, ध्यान रखना है, यहाँ से यहाँ तक का एट्टी एम एम है और दूसरा वाला जो सेक्शन है वो सिर्फ यहाँ तक ही है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का पूरा दूसरा वाला सेक्शन है, ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। तो क्या करेंगे अपन को, अपन को सिर्फ इतना वाला सेक्शन लेना है, तो क्या करेंगे 80 में से इस वाले सेक्शन की जो चौड़ाई है वो ट्वेंटी एम एम वो माइनस कर देंगे, ठीक है, तो ये एट्टी माइनस ट्वेंटी हो जाएगा। बात समझ में आ गई ना, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, ये एट्टी एम एम जो दिया वो पूरा दिया है यहाँ से यहाँ तक का, लेकिन जो अपना सेक्शन सेकंड वाला जो सेक्शन है वो सिर्फ यहाँ तक सेक्शन है, यहाँ तक है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक है वो सेक्शन है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इस वाले सेक्शन की जो चौड़ाई है वो 80 में से माइनस हो जाएगी, तो 80 माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, तो इतनी हमको ये चौड़ाई मिल जाएगी, इतने वाले सेक्शन की यहाँ से यहाँ तक की चौड़ाई मिल जाएगी, ठीक है। तो एट्टी माइनस ट्वेंटी ये बी हो गया हमारा इस वाले सेक्शन का, इंटू डी कितना है इस वाले सेक्शन का, ट्वेंटी ये दिया हुआ है डेप्थ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, डी रख देंगे, मैं बीस रख दिया मैंने इसकी जगह, ठीक है। तो ए टू यानी कि जो एरिया है सेकंड वाले सेक्शन का वो बारह सौ मिलीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, ट्वेल्व हंड्रेड मिलीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब इसका एक्स, एक्स टू निकालना है, एक्स टू मतलब जो हमने लेफ्ट फेस माना है, लेफ्ट फेस ये वाला हमने रेफरेंस पॉइंट माना है, यहाँ से इस वाले सेक्शन की सी जी तक की डिस्टेंस हमको निकालना है, एक्स टू निकालना है, सॉरी, ठीक है। तो क्या निकालना है, एक्स टू, तो एक्स टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक्स टू इक्वल टू कैसे निकालेंगे हम, बीस प्लस बी अपॉन टू। ये कैसे हुआ मैं बता देता हूँ। देखो इस वाले सेक्शन की जो चौड़ाई है वो इस वाले सेक्शन की कितनी है, अपन को अगर मैं इस वाले सेक्शन का सीजी कहाँ होगा, बीच में होगा, बिल्कुल बीच में, तो इसलिए इस वाले सेक्शन की जो बीच में जो सीजी दिया है, यानी कि मैं अगर यहाँ से यहाँ तक इसका आधा करूँ सीजी तो होगी तो वो आधे पर होगी, बात सही में आ रही है, आधे पर होगी, तो यानी कि बी अपॉन टू हो जाएगा। लेकिन बी कितना है इसका, मैं आप लोगों को बता दूंगा, अगर इसका हम बी निकालेंगे वो एट्टी माइनस बीस होगा, बात सही में आ रही है, ठीक है। इस वाले का बी कितना होगा, एट्टी माइनस, तो देखो कैसे हो जाएगा, हम यहाँ से निकालना है यहाँ तक की चीज, तो यानी कि जो इस वाले सेक्शन की चौड़ाई भी आ रही है बीच में ट्वेंटी एम एम, तो बीस मैंने लिख दिया है, प्लस बी अपॉन टू लिखेंगे इस वाले सेक्शन के लिए, ठीक है। तो बी कितना है इस वाले सेक्शन, एक्स टू यहाँ से यहाँ तक होगा, तो इस वाले सेक्शन का बी कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। ये साठ कैसे आया, अस्सी माइनस बीस करेंगे, इस वाले सेक्शन मतलब टोटल अस्सी यहाँ तक है और इस वाले सेक्शन की जो चौड़ाई है वो माइनस है, देखो जैसे हमने किया एट्टी माइनस बीस, तो यहीं से सिक्सटी आया है, ठीक है। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो एक्स टू की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास फिफ्टी एम एम आ जाएगी, पचास मिलीमीटर आ जाएगी। अब इसके बाद हम बाई टू निकालेंगे इस सेकंड वाले सेक्शन का, तो बाई टू क्या हो जाएगा हमारा, जो हो जाएगा सी जी नीचे बॉटम से लेंगे, बॉटम रेफरेंस पॉइंट वहाँ से सी जी तक की डिस्टेंस हम लेंगे, बाई टू मैंने लिख दिया है, ठीक है। तो बाई टू क्या हो जाएगा, डी अपॉन टू जाएगा, यानी इस वाले सेक्शन की जो डी होगी वो कितना है, डेप्थ बीस एम एम है, ट्वेंटी एम एम, ठीक है। तो डी अपॉन यानी कि बीस अपॉन टू हो जाएगा यहाँ पर, तो बाई टू इक्वल टू हमारे पास टेन मिलीमीटर आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम निकालेंगे। अब इसके बाद देखो We know that distance between centre of gravity of the section and left face, यानी कि अब हमको क्या निकालना है, एक्स बार निकालना है, वाई बार निकालना है, ठीक है। तो हमको क्या करना है, डिस्टेंस लेना है किसके बीच में, Centre of Gravity और लेफ्ट फेस के बीच में। तो देखो एक्स बार का मतलब ही क्या होता है, देखो मैं सेक्शन आपको बता देता हूँ मैं, जो लेफ्ट फेस है ये वाला लेफ्ट फेस, ये पूरा लेफ्ट फेस है, और कहाँ तक निकालना है हमको, ये कहाँ तक लेना है, सीजी तक का। जो कंबाइंड सेक्शन हमारा है उसकी सीजी, अब कंबाइंड सेक्शन की सीजी हमको पता नहीं कहाँ पर होगी, तो इसलिए तो हम एक्स बार निकाल रहे हैं, ठीक है। कहाँ से, लेफ्ट फेस से, इधर से इस साइड जाएंगे, ठीक है। तो देखिए किस तरीके से होगा ये, इसका फॉर्मूला लगाएंगे हम X bar equal to A one X one plus A two X two upon A one plus A two, इस तरीके से इसका फॉर्मूला होता है एक्स बार का। यहाँ दो आए, देखो दो, दो कंबाइंड सेक्शन यहाँ पर दो हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पर A one into X one plus A two into X two आया है upon A one plus A two, समझ में आ गया। अगर तीन होता तो तीन सेक्शन तीन आ जाते वहाँ पे, A one X one A two X two A three X three, इस तरीके से आ जाते वहाँ पर, लेकिन यहाँ दो सेक्शन कंबाइंड है इसलिए इस तरीके का फॉर्मूला बनेगा। तब एक्स वन इक्वल टू यहाँ वैल्यू पुट कर दो, ए वन की जगह मैंने टू थाउजेंड रख दिया, दो हज़ार इंटू एक्स वन की जगह टेन रख दिया, प्लस ए टू की जगह ट्वेल्व हंड्रेड रख दिया मैंने, एक्स टू की जगह इंटू फिफ्टी रख दिया मैंने यहाँ पर, ठीक है, अपॉन ए वन की जगह टू थाउजेंड मैंने रख दिया, प्लस और ए टू की जगह ट्वेल्व हंड्रेड मैंने रख दिया। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स बार की जो वैल्यू है पच्चीस मिलीमीटर आ जाएगी, ट्वेंटी फाइव एम एम आ जाएगी। तो ये हमारा एक्स बार निकल गया, इसका आंसर हो गया एक्स बार निकाल लिया हमने। अब हमको निकालना है वाई बार, वाई बार निकालना है अब हमको, तो देखिए कैसे निकालेंगे। सिमिलरली मतलब इसी तरीके से distance between centre of gravity of the section and bottom face, Y bar निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, बॉटम फेस हमको रेफरेंस लिया था ना, वहां से Centre of Gravity की डिस्टेंस हमको निकालना है वाई बार। बात समझ में आ गई ना। देखो ये सेक्शन दिया हुआ है, ये सेक्शन है ना, इस सेक्शन का बॉटम पॉइंट पॉइंट बॉटम जो रेफरेंस हमने लिया हुआ बॉटम फेस, ठीक है, तो यहाँ से ऊपर तक की सीजी निकालना है कंबाइंड सेक्शन की, वो हमको पता नहीं है अभी कहाँ होगी, तो वो हमको बाय बार निकालना है, ठीक है, कहाँ से, यहाँ से, और इसकी सीजी जहाँ होगी वहाँ तक, लेकिन वो अपन को पता नहीं है कहाँ होगी। तो देखिए कैसे निकालेंगे, इस तरीके से निकालेंगे। क्या हो जाएगा formula, Y bar equal to A one Y one plus A two Y two upon A one plus Y two, ये कंबाइंड सेक्शन का वाई बार है, ठीक है। तो वाई बार इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए वन की जगह वैल्यू पुट कर देंगे हम two thousand into Y one की जगह फिफ्टी रख देंगे, प्लस ए टू की जगह ट्वेल्व हंड्रेड रख देंगे हम, और वाई टू की वैल्यू रख देंगे टेन। यहाँ बाई ए वन की वैल्यू टू थाउजेंड रख देंगे और ए टू की वैल्यू यहाँ ट्वेल्व हंड्रेड रख देंगे। जब इसको सॉल्व करेंगे तो वाई बार की वैल्यू हमारे पास थर्टी फाइव मिलीमीटर आ जाएगी। तो ये वाई बार भी हमारा निकल गया। तो दो आंसर हमारे निकल गए, एक्स बार और वाई बार। इस तरीके से हमको इस वाले सेक्शन के लिए करना होता है। जब अनसिमेट्रिकल सेक्शन जब होता है तब हमको एक्स बार और वाई बार दोनों निकालनी पड़ती हैं, तो ध्यान रखना आप लोग। तो इस तरीके से आपको सॉल्व, इसको सॉल्व करना होता है। तो आज का लेक्चर अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना और इस मेरे लेक्चर को आप लोग शेयर करना, लाइक करना। Thanks for watching my channel Studyclass 247।